आप देख रहे हैं आपका चनल श्रीबजारवित आयूश और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SBI, PNB, BOB और Central Bank of India के स्टॉक के बारे में इन चार स्टॉक के उपर दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगी की की इनके आगे के टागेट्स क्या हो सकते हैं की यहां पर खरीदारी करें और यहां से बड़िया मुनाफ बांद सकते हैं आगे की दिए-ऀचा底 का सकते हैं Мें कल कल के चैनल याह नाट क्ला Alors perfwasser कि बाता हुअργा श्रोंका थैआ तो वीडियो आप दो सबने गया हम शांती स तो देखे दोस्तों यहाँ पर आज PNB के अंदर एक बढ़िया तीजी के बाद थोड़ी बहुत मुनाफ़ा वसूली आती भी आपको नजर आई है 43.7 की देखे आज की क्लोजिंग है 30 पैसे देखे आपको स्टॉक गिरता हुआ नजर आया 0.68% तक की आपको यहाँ पर देखे गिरावट देखने को मिली है PNB के में आज आज के सेशन में तो आपको देखने को मिला कि देखे PNB बढ़िया तेजी कर रहा था लगातार देखे स्टॉक के अंदर आपको वॉल्यूम के साथ ब्रेक आउट देखने को मिल रहा था आज क्या हुआ आज देखे शुरुवात में स्टॉक ने बढ़िया कोशिश करी बढ़ने की और आप देखे सुरुवात में बढ़ा बढ़ा भी बढ़ा भी सही 44.945 आज का लेवल देखे आज का जो इंट्रडे हाई था स्टॉक के अंदर वो हमको देखने को मिला वो बना था आज 45 का एग्जेक्ट देखे बहुत जरूरी लेवल से अगर आप मेरे वीडियोस रेगिलर देखे फॉलो कर रहे हैं तो आपको कल पहला रिस्टेंस जो ब के अंदर आते वे देखने को मिल गाए लेकिन आप देखेंगे वहां के लेवल से स्टॉक के अंदर गिरावट जो चालू हुई फिर यहां से देखे दिन के लोएस पॉइंट टक स्टॉक आया जो 43.40 था और यहां पर आके आज क्लोसिंग तो एक बढ़िया तेजी के भी प्रॉफिट बुकिंग के दर्शन नहीं हुए हैं मार्केट के अंदर थोड़ी बहुत होती है लेकिन मार्केट देखे फिर प्रॉफिट बुकिंग को हटा देता तो डेफिनिटली मार्केट में भी बहुत स्ट्रेंथ है रिलाएंस के कारे रिलाएंस काफी बढ़िया के बारे में आप सोच सकते हैं because stock ने काफी वा गिरावट दिखाई है लेकिन देखे जिनको profit नहीं हो रहा है या फिर कोई इतना profit नहीं है कि जिसको हम बांद के लेके जा सके तो बिलकुल मैं कह सकता हूं कि stock को यहाँ पर hold करके चलिए यह stock 50 रुपीज के level बहुत जल दिखा कोईगा हो सकता है कि यहां पर आपको इस महीन है या फिर इसके अगले महीन है इसके अंदर ही जरूर देखाना चीजए क्योंकि देखे निम्बर स्याथ निकल के आने वाले पी एनवी के और नम्बर्स यहां से देखिये बहतरी नाएंगे numbers आपको देखे बताएंगे कि company कितना बड़ा काम कर रही हो यह आपको PNB गंदर देखने को मिलेगा जो भी खबरे निकल के आ रही उसके कारण तो PNB तीजी करी रहा है लेकिन बाकी देखे जो company के annual results होते हैं उस पर सबस्याद आपको ध्यान देना चाहिए जो भी news निकल के आती है और मुझे लगता है कि numbers अगर इस बाद बड़िया निकल के आते हैं तो यह definitely stock को 50 रुपे के levels आपको लाके दिखाएगा करना क्या होगा कल के लिए देखे आज जो मुनफव से लिए उसके कारण मुझकता है कि वापिस से कल तेजी बन सकती है लेकिन 43 का stop loss आपको कल मेंटर करके चलना है तक कि हम safe site पे रहे और target जो आपको दोस्ता आप पे PNV के अंदर कल मान के चलने है वो होंगे करीवन 44.5 रुपीस से लगा कर 45 तक है तो यह बात हो कही PNV के अब बात करते हैं यहाँ पे SBI के उपर तो देखे SBI लगातार बढ़िया कर रहा है आज भी आपको देखने को मिला stock ने बढ़िया किया 439.65 पे आज ही closing दो रुपे 40 पैसे बढ़ा 0.55% कि आपको आज stock के अंदर तेजी देखने को मिली आज हुआ कि SBI में आज देक्खे सब्सक्राइन को मिला कि अधर आज चुरॉणा को देखने को मिला कि बाकी सब जैसे आप आप छुलते हूझ तो यह high भी बढ़िया बना और stock में उसके बाद थोड़ी बहुत profit working आई, लेकिन stock बढ़िया कोशिश क्या देखिया आज बढ़ने की, अब देखिया SBA लगातार क्या कर रहा है, जो formation SBA के अंदर बन रहा है, कि शुरुआत में थोड़ी बहुत गिरावट होती है, लेकिन ब को बढ़िया तीजी करके दिखा नहीं पाया, लेकिन बार-बार मैं कहा रहा हूँ कि SBA यह कैसा counter है, जो 450 के लिए तो तेयार है, लेकिन उसके अबाउब भी देखिये, stock आपको जाता हुआ देखने को मिलेगा, तो जिन लोगों के पास SBA है, अभी भी मैं कहता हूँ, selling न नीचे चल रहा है, तो काफी चांसे से देखिये, Nifty Bank या भी आउट परफोर्मेंस के, तो कल के लिए देखिये, लक्ष होंगे, CMP पे बाय करके चलना है, आपको यहाँ पर जो कल स्टॉपलोस मिंटिंग के चलना है, तो यहाँ पर करके चलना है, करीबन 435 का, जो आपको क 75 पैसे की आज की क्लोजिंग है, 55 पैसे देखिये, स्टॉक बढ़ा है, 2.72% तक की तीजी, आज देखिये, Central Bank में क्या हुआ, पिछले में आपको 5 दिन का चार्ट दिखाऊंगा, उससे पहले देखिये, आज का चार्ट देखना बहुत जरूरी है, आज आज आपको क्या द देखिये, Central Bank के अंदर पिछले एक मेने का चार्ट, तो गिरावट आपको देखने को बिल्कुल भी नहीं मिल रही, 28 परसे तक की तेजी है, पिछले पाच दिन के अंदर आप देखिये, आप देखिये, स्टॉक में आपको आट परसन तक का उचाल देखने को मला है, और अ एक महीने से स्टॉक ने बढ़या परफॉमेंस किया है, और अब दोस्तों अगर चलना चालू हुआ है, तो देखिये, यही है मोमेंटम को प्ले करने का, देखिये, Central Bank of India को प्राइविडाइजिशन की बात चल रही है, और जैसे ऐसे खबरे पूरी होगी, जैसे ऐसे प्रा ख़िदारी करने में देखिये, जादा समझ होगी, रैधर देखिये, Central Bank of India छोटा स्टॉक के बड़या परफॉमेंस दिखा सकता है, और बड़या मुनाफ़ा आप यहां पर कमा सकते है, Central Bank of India के इंतर में ख़िदारी की सला होगी, कल के लक्ष किया होगे, कल के लक्ष होगे यहां पर 21 रुपे 25 पैसे के, ख़िदारी करने के सला है, स्टॉपला सब को जो दोस्तों आपर मेंटेंग के चलना है, कल के लिए वो होगा करीवान 20 रुपे 25 पैसे का, हम रिस्क देखिये, यहां पर ज्यादा नहीं लेंगे, लेकिन यहां पर टागेट्स मेरे कल के होगे 21 रुपे 25 पैसे के, तो यह बात होगी दोस्तों, सेंटर बैंक ऑफ इंडिया के आखरी स्टॉप बैंक ऑफ बरुदा के उपर बात करते हैं, बैंक ऑफ बरुदा देखिये, इसने बढ़िया पर्फोर्मेंस करना फिर चालू कर दिया है, लगातार देखिये, आपको कह रह वो यहाँ पर gap up opening थी, लेकिन gap up के बाद stock कोशिश पूरी किया, 83 के zone बली आप stock के अंदर आपको देखिये, cross होते वे देखने को नहीं मिले, और कह सकते है, दिन के low point के आसपस की closing है, लेकिन bank को बरुदा के अंदर attraction देखिये, बहुत बढ़िया देखने को मिल रहा है, आ यहाँ पर gap है, अभी nifty bank के अंदर, 52 week high के अंदर, वो यहाँ पर definitely एक position बनाने का मौका देता है, और खरीदारी करने का मौका देता है, बैंक को बरुदाग में देखिये, आपको कबसे bullish क्यों हूँ यह आपको मैं बताता हूँ, क्योंकि देखिये, कम्पनी जो इस बार performance क करता हुआ, देखने को मिल सकता है, शौट टाइम पे अंदर और यहाँ से काफी chances है, कि bank को बरुदा के अंदर आपको 100 रुपीस के levels देखने को मिल जाए, हो सकता है कि 2 महीने के अंदर, 3 महीने के अंदर, 100 पे के level आपको आसाने से दिखा दे, फिर अगले 1-2 महीने के अं क्रूशल है, अगर उसको क्रॉस करेगा, उसके ऊपर क्लोजिंग देगा, तो देखे बढ़िया तेजी कर सकता है, और यहाँ सब को स्टॉक के अंदर, ब्रेक आउट भी देखने को मिल सकता है, 83 के level के बाद, तो खईधारी करने के मिल देखने के सला है, CMP भी बाय करके च चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलना, thank you friends for watching this video